तो ये है मेरे पास Redmi का Note 10 Pro Pro Max वाला डिवाइस जिसे मैं यूज कर रहा हूँ और यहाँ पे मैंने एक स्टॉक टाइप के मॉडिफाइड रोम को इंस्टॉल कर रखा है, जो कि मैं आपको बताने वाला हूँ कि रोम कैसा परफॉर्म करता है। इससे पहले और भी स्टॉक रोम के अपडेट आए थे, बट वो मुझे उतना ज़्यादा बेटर नहीं लगा था स्मूथनेस वगैरह के मामले में। इसलिए जब मैंने सोचा कि भाई स्टॉक रोम जैसा कोई रोम डाल रहे हैं उसमें स्मूथनेस ही नहीं हो तो फिर फ़ायदा क्या है डालने का। तो अभी के टाइम पे जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ना, ये पर्सनली मुझे अच्छा लगा है, लेकिन इसमें क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिलती है और क्या क्या चीज़ें आपको मिसिंग मिलती है तो इस वीडियो में आपको पता चलेगा। बस लास्ट तक आपको वॉच करना है और वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर देना, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब। अगर ये वॉलपेपर चाहिए तो भाई आपको मेरे telegram वॉलपेपर चैनल पे मिल जाएगा, इसके लिंक के साथ मैं वो ऐड कर दूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो आइकन ओपनिंग एंड क्लोजिंग आपको यहाँ पे जो वर्किंग देखने को मिल जाता है, एनिमेशंस वगैरह। साथ साथ यहाँ पर स्मूथनेस रियली में काफ़ी ज़्यादा बेटर मुझे लगा है बाकी अदर रोम के कंपैरिजन में, क्योंकि कुछ कुछ रोम यहाँ पे इस तरीके से बिहेव करते हैं कि क्या ही बताएं, बट यहाँ पे ये चीज़ मुझे सही लगी है। बाकी एडिशनल की सेटिंग के अंदर इन करते हैं तो यहाँ पे आपको देखने को मिलता है मल्टी लैंग्वेज सपोर्ट, जो कि अच्छी बात है। और ये नोटिस कर रहे हो कि जब भी मैं टैप करता हूँ थोड़ा सा टाइम लेता है, उसके बाद ओपन होता है। तो ये भाई सॉल्व नहीं होने वाला किसी भी रोम के अंदर, इस डिवाइस के अंदर पर्सनली, क्योंकि भाई डिवाइस बूढ़ा हो चुका है यार, फिर भी हम इसके जान निकाल रहे हैं रोम डाल के, तो इस तरीके से तो बिहेव रहेगा, तो हैंडल करना पड़ेगा। बाकी यहाँ पे side bar, game tool box वगैरह बाकी चीज़ आपको मिल जाती है, जो कि प्रॉपर आपका काम करता है। बाकी वही बेसिक से ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। अगर हम बात करें यहाँ पे बैटरी के अंदर तो आपको यहाँ पे स्क्रीन ऑन टाइम ऐड मिल जाता है और देख सकते हो थ्री आवर्स का स्क्रीन ऑन टाइम भी शो कर रहा है, जो कि काफ़ी सही है। और डार्क मोड की बात करें तो यहाँ पे सारे ऐप्स आपके वर्किंग मिलते हैं, तो यहाँ पे भी आपको कोई दिक्कत नहीं आती। साथ साथ यहाँ पे स्मूथ ट्रांजिशन का ऑप्शन है, एडवांस टेक्सचर भी दिया गया है, एंटी फ्लिकर भी ऐड है। और यहाँ पे आपको देखने को मिलता है रिफ्रेश रेट, जो कि वन सिक्सटी, नाइन्टी और वन ट्वेंटी तक अनलॉक किया गया है, जो कि काफ़ी सही है। यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स है जो कि काफ़ी मुझे पसंद आया। अनदर अगर हम लॉन्चर की बात करते हैं तो यहाँ पे लॉन्चर आपको एडवांस वाला देखने को मिलता है, जिसे मैंने अभी तक मॉडिफाइड नहीं कर रखा है, बट आप चाहो तो मॉडिफाइड कर सकते हो। लेकिन हाँ, मे बी मॉडिफिकेशन के बाद हल्का फुल्का आपको स्लो सा फील हो सकता है, तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान में जरूर रखना, क्योंकि लॉन्चर की वजह से आपके फ़ोन के अंदर स्मूथनेस इंक्रीज होती है और थोड़ी सी डाउन साइड जरूर होती है। लेकिन अभी तक यहाँ पे मुझे कोई खास दिक्कत नहीं आया है। और यहाँ पे मैंने थोड़ा मॉडिफिकेशन भी कर दिया, जहाँ पे आप देख सकते हो एक बार यूआई हमारा रिफ्रेश हुआ। तो जब भी आप यहाँ पे कोई भी कस्टमाइजेशन करोगे एक बार यूआई आपका रिफ्रेश होता है, ताकि आपके सारी सेटिंग है जो अप्लाई हो जाए। और अगर आप यूआई रिफ्रेश नहीं कर पा रहे हो, इसका मतलब ये है कि आपने जो भी चेंज किया वो आपको नोटिस नहीं होगा। अब देख सकते हो यहाँ पे आपका ब्लैक शैडो देखने को मिल रहा है, यहाँ पे सर्च बार चेंज हो चुका है और यहाँ पे आप देख सकते हो रिसेंट में अभी भी वही स्मूथनेस आपको नजर आती है। यहाँ पे सुपर आइकन आपका वर्किंग रहता है, विजेट्स वगैरह भी आप यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आती। और अगर आप यहाँ पे आईफोन वाला लुक इनेबल करना चाहते हो रिसेंट के अंदर तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हो। सर्कल टू सर्च वगैरह भी दिया गया है। साथ साथ हम यहाँ पे इन करते हैं, जैसे कि ये हमारा किधर गया भाई, बैलेंस पे है।
ये रहा हमारा, इसे हम यहाँ से ऑन कर सकते हैं। बैकग्राउंड का आप चाहो तो हैवी या लाइटर ब्लर में भी जो स्विच कर सकते हो और यहाँ पे आप एनिमेशन वगैरह को भी और चीज़ें कर सकते हो सही तरीके से। अब यहाँ पे एक बार फिर से मैंने रीस्टार्ट किया ताकि हमारा जो भी सेटिंग है वो अप्लाई हो सके। तो एक बार जब भी अप्लाई होता है थोड़ा सा टाइम लेता ज़रूर है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा चेंज हो चुका है और यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं आ रही है जैसा कि बाकी नॉर्मल कभी-कभी होता है। तो यहाँ पे भी ये नॉर्मली काम कर रहा है। तो दिस टाइम मैं कहूँगा कि हाँ ओवरऑल काफ़ी सही वर्किंग है। बाकी ये 2.2 का मॉडिफिकेशन है जिसकी वजह से आपको 2.2 वाले फीचर्स मिल जाते हैं HyperOS का, जहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से ये सारे ऑप्शन इनेबल है जो कि मैंने आपको ये पहले भी बता रखे हैं। बाकी यहाँ पे वही बेसिक से आपको ऑप्शंस वगैरह मिल जाता है। और हाँ, यहाँ पे वॉलपेपर का एआई डायनेमिक फीचर्स ऐड किया गया है जो कि काफ़ी सही तरीके से काम करता है। और यहाँ पे मैंने 2-3 वॉलपेपर को भी चेंज कर रखा है जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो और देखने में काफ़ी अच्छा लगता है। और इस रोम के मेंटेनर है प्रोफेसर भाई, उन्होंने अपना इमेज भी यहाँ पे डाल दिया है जैसा कि आप देख पा रहे हो। तो यहाँ पे कुछ वॉलपेपर अलग से मिलते हैं, सुपर लाइव वॉलपेपर भी दिया गया है, बट सुपर लाइव वॉलपेपर मैं रिकमेंडेड नहीं करूँगा क्योंकि इसकी वजह से आपका फ़ोन काफ़ी हद तक स्लो फील कराएगा। बाकी यहाँ पे आप सेम लॉक स्क्रीन रख सकते हो या कस्टम भी डाल सकते हो, ये भी दिया गया है, बट मैं ऑफ ही रखता हूँ एओडी, आप ऑन रखते हो तो रख लेना, आपकी अपनी मर्जी होगी। बाकी अभी तक अबाउट मैंने शो नहीं किया तो दिखा दूं कि ये रन कर रहा है हमारा 2.0.203 के स्टेबल वर्जन के ऊपर, जहां पे हमारे मेंटेनर का नेम देखने को मिलता है। और साथ साथ हम बात करें यहाँ पे डिटेल एंड इन्फो की, तो आपको देखने को मिलता है एंड्रॉयड 15 5 मंथ का सिक्योरिटी पैच और यहाँ पे कर्नल वगैरह चेंज आपको देखने को मिलता है जिसके अंदर के ए सी यू हमारा इंक्लूडेड है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पे नजर आती है। बाकी अगर हम बात करें कैमरे की, तो हमारा कैमरा भी काम करता है, आपको दिक्कत नहीं आती कैमरा वगैरह यूज करने से रिलेटेड, आप इसका बेनिफिट ले पाओगे। और हाँ, कैमरा का नया यूआई नहीं है, नॉर्मल सा यूआई आपको देखने को मिलता है जो कि आपने पहले भी यूज कर रखा है। और ये मैंने के एस यू का ए पी के वगैरह डाल रखा है। और हाँ, रही बात यहाँ पे हमारा डिवाइस सर्टिफिकेशन वगैरह की, तो ये आपको यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट पास नहीं मिलता, के एस यू दिया गया, आपको मॉडल वगैरह डाल के इसे फिक्स करना पड़ेगा, जिससे रिलेटेड मैंने ऑलरेडी कुछ दिन पहले वीडियो दिया था कि इसे कैसे पास करना है। तो बाय डिफ़ॉल्ट बस आपका बेसिक ही पास रहता है, बाकी आप सिंपल पैच वगैरह डालो, मेथड फॉलो करो, आपका काम बन जाएगा। तो मैंने अभी भी पास नहीं किया, लेकिन मैंने वीडियो दे रखा है, आप स्टेप फॉलो कर लेना, आपका काम बनेगा। अब रही बात परफॉर्मेंस वगैरह क्या कुछ निकल के आता है और बाकी कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें हैं या नहीं इस स्टॉक वाले मॉडिफिकेशन वाले रोम के अंदर, तो आपको कुछ एक्स्ट्रा सेटिंग मिलता है। डिस्प्ले के अंदर लॉन्चर एडवांस यूज किया गया है, विजेट्स अनलॉक किया गया है, ये सारी चीज़ें एक्स्ट्रा है। इसके अलावा हम बाकी चीज़ें चेक करें तो यहाँ पे आपको बाय डिफॉल्ट इतना ही एप्लीकेशन वगैरह देखने को मिलते हैं। बाकी ये सेटअप था और ये हमारा फर्स्ट टाइम का अनटू स्कोर जो कि मैं कहूँगा ओवरऑल ठीक है, कोई खास बेस्ट नहीं है तो कोई खास डाउन साइड नहीं है, हाँ बैलेंस है, अच्छा है। वहीं पे गीकबेंच भी हमारा बैलेंस स्कोर करता है, कोई खास प्रॉब्लम नहीं है। और हमारा जो सी पी यू टोटल है ओवरऑल मैं कहूँगा ठीक है, बट थोड़ा और बेटर हो जाता है वन डे के बाद, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, क्योंकि ये जो टेस्टिंग थी हमारी ये फर्स्ट डे की है जब मैंने रोम को डाला था, और ये हमारा सेकेंड डे का, तो ये चीज़ यहाँ पे काफ़ी सही आपको जो दिखाई देता है। अनदर यहाँ पे चार्जिंग देखो 23 में जो 39 जाता है, तो ओवरऑल ये भी काफ़ी अच्छा खासा है। एल का सपोर्ट है, H D R H D R ten plus का सपोर्ट आपको मिल जाता है। लेकिन जैसा कि मैंने कहा स्टॉक रोम मॉडिफिकेशन पहले ही मैंने आपको बोल दिया था, तो यहाँ पे आपको फोटो स्टोरेज अनलॉक नहीं मिलता गूगल का, जो कि आप समझ सकते हो स्टॉक है तो उसी तरीके से रखा गया है। बाकी गेमिंग के अंदर ओनली ऑन एक्सट्रीम का ही सेटिंग अनलॉक आपको मिल जाता है। तो अगर एक्स्ट्रा मॉडिफिकेशन रहता तो बेटर रहता है, बट इसे काफ़ी हद तक स्टॉक जैसा ही रखा गया है, इसकी वजह से ये चीज़ें ऐड नहीं है। तो आपका क्या है ओपिनियन इसके बारे में आप कमेंट जरूर करना, ठीक है। तो बस यही टोटल चीज़ें निकल के आती है इस रोम की तरफ से, जो कि मुझे पसंद आया है। और हाँ, बैटरी ड्रॉप की बात करें तो बैटरी ड्रॉप मुझे कितना मिला मैं आपको दिखाया तो ये मिस हो गया। ये हमारा थर्टी मॉर्निंग में आ जाता है यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स, जहाँ पे आप देखोगे कि फोर परसेंट का बैटरी ड्रॉप है करीब करीब एट आवर्स के अंदर। और ये बैटरी ड्रॉप मैं कहूँगा थोड़ा सा ज़्यादा मुझे पर्सनली लगा है, क्योंकि मेरे इस डिवाइस के अंदर बैटरी ड्रॉप नॉर्मली वन परसेंट, जीरो परसेंट और टू परसेंट आता है, बट इसने फोर परसेंट शो किया है। तो उम्मीद है कि आपको फाइव सेवन परसेंट का बैटरी ड्रॉप देखने को मिल सकता है। तो ऐसे में अगर आपको ड्रॉप लगता है तो भाई आप कर्नल वगैरह चेंज कर सकते हो। अदरवाइज आपको नॉर्मली इसी तरीके से आता है फोर परसेंट तक, तब तो मैं कहूँगा कि काफ़ी अच्छा है, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाला इसे यूज करने से रिलेटेड। तो बस आप कमेंट करके ये बताना कि क्या आप गेमिंग सेटिंग अनलॉक ना होने की वजह से, फोटो स्टोरेज अनलॉक ना होने की वजह से इस रोम को इग्नोर करोगे या फिर नहीं, ताकि मुझे पता चले कि आपको किस टाइप के रोम पसंद आते हैं और मैं उसी तरीके का रिव्यू लेके आते रहूँगा। क्योंकि रोम में सारी चीज़ें दी गई है सिवाय दो चीज़ की, वो है आपका फोटो स्टोरेज और गेमिंग वगैरह। तो ये दो चीज़ आपके लिए मैटर करती है, तो कमेंट करना। नेक्स्ट टाइम मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे मेंटेनर इसे ऐड कर दे तो बेटर रहेगा, क्योंकि मेरा भी मानना कहीं ना कहीं ये है कि भाई जब हम टी डब्ल्यू आर पी से कोई स्टॉक के अलावा मोड रोम डाल रहे हैं तो उसमें ये बेसिक से फीचर्स तो ऐड होने ही चाहिए। लेकिन आपका क्या है ओपिनियन आप बताना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye.